मामला जोनपूर की पिछकिला घाट का है जहां सरीता और महरीता नाम की दो चचेरी भेहने अपने परिवार के साथ जोनपूर में रहती थी इन दोनों की पती समशान घाट में मुर्दो का अंतिम संसकार करने का कार्य करते थे लेकिन बीमारी की चलती इन दोनों की मोत हो गई अब इन दो भेहनों के सामने एक बड़ी समास्या थी कि वो अपनी बच्चों का पालन पोशन कैसे करेंगी समाजिक परंपरा की चिंता ना करते हुए इन दोनों चचेरी भेहनों ने मजबूरन मुर्दो का अधा संसकार करने का काम ही चुना सुनने में ये काम अजीब जरूर लगता है लेकिन ये दोनों महिलाएं पिछले साथ साल से इस काम को बख्खू भी कर रही हैं आज इस मुश्किल घड़ी में भी वो रोज आठ से दस लाशों का अधा संसकार करवाती हैं जिससे उन्हें 200 से 300 रुपे प्रतिदा संसकार मिल जाता है जिससे वे अपने बच्चों का पालन पोशन करती हैं और गुजारा बसर कर रही हैं धन्यवाद प्रतिज शो ने इसात साल हो गया तो इसमें अब क्रिवंगाने ने माना किया तो इसमें आप तक किरने लोगाए लोगाना किया थिए कि लाहाद आवरत ना जलाई हैं, ना जलाई हैं, हम लोग हाँ जोली, गोर धेली, इसाब हम लोग कर रहा हैं, तक खापका है, मैं चाथे बाल बच्चा के करे दुबारे लेकर जागा, ते लिए अपके हूँ अलतना है, अब सब बलागे ले जाला हूँ, वही चला आपका, जो डौझ रोटी परिवार चलागा के लिए हम लोग कर रहते, कितना दिन होगा बच्चा कितना कमा ले ती इन से, अब एक दिन में दूठे जरा ले, के हूँ हूँ, 50 रुपा दे दलास जोभी न आदेला से, हूँ आपको प्टोडब खोड़गे, के हम लोग कमा अब नहीं है अपने कहा नहीं को दिक्कत हो रहे हैं जब मुर्दास कहा ली जब का कर भूता मैं भूरी तब जलावा और वी काम नहीं मिल रहा है क्या नहीं कि अपने से घर में चलता रही है काम पहले आदमी लोग काता है कितने परिवारों साथ हैं हमारे तीन दूठ रणकी एक रणका आम लेके चाठे चल जाता है ना खर्चात ना चला लब कि का करें को ला कितने दिन से करते हैं चाथ साल से लोग रोकर लेंगी आजो रोते हैं का का है हलें कालम लाहाग जराव था उफ यह को बात होई का ना अब का सारी ता कि अ